स्टेप फादर और स्टेप डॉटर में अफेर हो जाता है और उन्हें डिसाइड क्या मदर को अपने रास्ति से बहार निकाल देंगे बहुत सारे ट्विस्ट एंड टरंस के साथ आज के हमारी मुवी मिनी इस फर्स टाइम इस 2006 की एक डाक कॉमेड़ी थ्रिलर हॉलिवड मु बने इसके लिए उसे सब लोगों ने वोट किया था मेरे लाइफ में बहुत सारे प्रॉलम्स आए पर इन सब चीजों से मैंने एक बात सीखी कि जो चीज आप पाना चाहते हो उसके पीछे आपको जाना चाहिए और इसके बाद फ्लैश बैग में हमारी मुवी स्टार्ट ह होती है आज मिनी का बड़े था तो उसकी मदर डायना ने उसके लिए बहुती बड़ी पार्टी रखी थी बड़े पार्टी पर उसने एक स्ट्रीपर को भी इन्वाइट किया था यहाँ बर हम हमारे अलग-अलग करेक्टर से मिलते हैं डायने के एक फ्रेंड थी जिसका न मिनी निकली और नूर थी अपनी मदर को इंबरस करने के लिए उसने यह सब किया हुआ था मिनी फिर अपने बारे में बताते हो गयती है कि मेरी मदर एक एक अक्ट्रेस बनना चाहती थी इसके बाद एक प्रोडूसर की वज़े से उप प्रेगनंट हो गे उसे बहुत सारे पैसे मिलने वाली थे उसी वज़े से उसने मुझे बढ़ दिया इंसाव बातों की वज़े से मिनी अपनी मदर को हेट करती है वो एक अलकुलीक है और मिनी पर कभी भी ध्यान नहीं रखती है मेनी ने आज जो भी किया था इसके लिए डायन से सौरी गयती है डायन ने कहा क कि मेरे मदर और मार्टिन की बीच में उतने अच्छे रिलेशन्शिप नहीं है वो कभी भी उन्हें एक साथ नहीं देखती है मेनी को हमेश अलग-अलग चीज़े एक्स्प्लोर करना बहुत यह अच्छा लगता है जो भी नया हो यह उससे करना ही होता है आज रात वो डिस कि इस सीच्वेशन को फाइदा उठा सकती है हो मार्टिन से बात करने लग गए उसने कहा कि लाइट बन कर दो मैं जरा शाय हूँ लाइट बन करने के बाद पीछे से मार्टिन के पास आती है उसकी आखों पर उसने पट्टी बांदी और उसके बाद उसके साथ इंटिमेट होके यह सब करने के बाद मिनी को बहुत ही मजा आ रहा था वह मन ही मन में सोचती है एक दिन मार्टिन को सप्राइस करेगी पर तब पीछे से मार्टिन आ जाता है मार्टिन ने कहा कि तुम तुमारी चावी पीछे ही छोड़कर आ गई थी मिनी ने जब उसे अपना चेहरा दिखाया तो बहुत ही जादा शौक हो गया था वह कुछ भी बोल नहीं पाया और आने के बाद भी उकुछ भी नहीं बोलता इसके बाद मिनी के आसपास भटकने लग यह था उसके वह पूछता अलग-अलग चीज़ों को लेकर उससे बात करता नेक सिन में स्कूल में दालो वो सबके सामने उसकी पैंड निकालने लग और वो बहुत ही जादा डर जाता है सबके सामने दुम-दवा कर भागा एक राद जब डायन सोई हुई थी तो मिनी की बेड्रूम में मार्टीन आया मार्टीन ने मिनी से खा उस राद जो भी हुआ था इसके बारे में मैं स्टार्ट हो गया था मेरी मज़र से बढ़ला लेने के लिए एक बहुत इस अच्छा वे था एक राध डायन ने मीनी के बेडरूम से आवा सुन ली मार्टिन ब्लांकेट में छुपक्या डायन मीनी इस बात पर बहुत अस्ते हैं आज एकल इतना सारा टाइम एक दूसरे की साथ spend करते थे तो एक दूसरे से वो प्यार करने लग गए अब चार पाज मन खुजर जाते हैं मार्टिन ने मिनी से बात कि कहा कि अब मैं डायन के साथ नहीं रह सकता मुझे उसे देख कर भी घीन आती है हम दोनों को हमेशा एक साथ डर डर कर रहना बढ़ता है मेनी कहती कि मैं भी तुमारे साथ बिना restriction के रहना चाहती हूँ हमें मेरी मर्दर को हमारे रास्ते से हटा देना चाहिए मार्टिन बुशता है कि क्या तुम उसके मर्डर के बारे में बात कर रहे हो मिनी कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं हम स्लोली स्लोली उसकी दिमाग यहारत खराब करेंगे उसे एक institution में भीज देंगे जिससे कुछ भी problem नहीं होगा दिवोस में तुम्हें 50% property उसे देनी पड़ती है यह भी तुमारी बच जाएगी है अब इसके बाद अपने plan को लेकर यह आगे बढ़ते है मिनी ने अपने school के pharmacy से कुछ medicine चुरा लिया यह नीन वेगरा आने के medicines थे डायन के लिए मिनी ही हमेशा drink बनाती थे तो slowly slowly उसे गुलिया वो देने लग गये डायन को भी इस बात का कभी भी शक नहीं गया एक दो दिनों में डायन का गुसा बढ़ने लग गया उसे massage लेने के लिए अरजन जाना था पर मिनी ने उसकी keys चुपा दी थे मिनी और मार्टिन दोनों मिलकर डायन को पागल ठहराने की कोशिश कर दिया डायन इस बात से वो बहुत ही जादा disturb हो गई थी हो मार्टिन की कार लेकर चली गए मार्टिन की एक बहुत important client के साथ meeting थी जो कर नहीं पाया अब जिस appointment पर डायन जा रही थी मिनी call करकर उस appointment को cancel कर देती है डायन जब वहाँ पर पहुची तो उसकी friend massage ले रही थी है मस्यूज के साथ वो intimate भी हो रही थी इस बात से डायन बहुत ही जादा गुश्सा हो जाती है उसने कहा कि आज मेरे appointment थी तुम ऐसा कर कैसे सकते हो जेलेना डायन को समझाने की कोशिश करती है पर डायन ने जेलेना को इतनी जोर से पंच किया कि उसके हाथ में fracture आ गया था अब इसके बाद और भी उसे तंग करने के लिए मिनी घर पर कुछ भी order करने लग गए एक दिन उसने डायन के नाम से बहुत सारे zoo animals घर पर बुला लिया डिलेवरी के लिए जब वो आदमे आता है तो डायन ने कहा कि मैंने सब order नहीं किया था उस आदमे ने कहा कि कल शाम तुम नहीं तो कॉल किया था यहाँ पर आज तुम party करने वाली थी डायन हर राट ड्रंक होती है तो मिनी और मार्टिन को यह साबित करना कि ड्रंक होकर उसने order की थी कुछ भी बड़ी बात नहीं थी इस बात को लेकर मार्टिन नाटक करता है कि डायन पर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा है अब इसके बाद ऐसे बहुत सारे बहुत ज़्यादा बाते करें वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गई थी पार्टि में जो भी लोग थे वो डायन के बारे में बात कर रहे थे कि आजकल वो बहुत ज़्यादा बरताव करती है जब वो पार्टि में लोगों से बात करती है तो उससे इग्नोर करने लग गया तो डायन इस बात से बहुत ही ज़ादा गुस्सा हो के यहाँ पर वो बहुत ही बड़ा तमाशा खड़ा कर देती है मार्टिन और मिनी फिर उसे घर पर लेकर गया एक दिन डायन की फ्रेंड जलेना ने उसे मिलने के लिए बुलाया जलेना कहती है कि मैं तुम्हारे एक बहुत अच्छी फ्रेंड हो उस दिन तुमने जो भी देखा वो मेरे हस्बन को पता नहीं चलना चाहिए डायन कहती कि मेरे बारे में भी गलत चीज़े बता ना तुम लोगों को बन करतो इस मीटिंग के बाद डायन जब बहार नेकली तुम इनी आसपासी थी मेनी कुछ लड़कों को हायर करती है और उन लड़कों ने डायन को धमकी देना स्टार्ट करती है फोन पर उसे कहते हैं कि मुझे तुम्हारे एड्रेस के बारे में पता है अगर तुम घर पर गई तुम्हें एक डेंजर है इस बात से डायन बहुत ही ज़दा डर गई जिस तरीके से वो फोन पर बात कर रही थी है इसे मॉल के सिकुरिटी ओफिसर को लगता है कि ये लड़की पागल है उसे जाकर रिस्टिक करने की कुशिश कर दे तो डायन का फिर से एक ब्रेकडाउन हुआ इसके बाद आज रात मीनी और मार्टिन ये दोनों डिनर के लिए जा रहे थे उन्होंने डायन से पूछा पर डायन इसके लिए मना कर दिया ये दोनों फिर ब्लैक सुट पहन लेते हैं डायन को फिर से उन लड़कों से धमके का कॉल आया तब ही मार्टिन और मीन एक चाकू लेकर उसका पीछा करने लग गया डायन बहुत ही ज़दा डर जाती है भाग कर उसने अपने आपको एक कमरे में बन कर लिया इसके बाद मीनी और मार्टिन डिनर के लिए चले गए थे जब वो वापस आय तो डायन ने बहुत सारी स्लिपिंग पिल्स ले ली थे उन्हें पहले लगता है कि शाय तो मर गयी है पर अब तक वो जिन्दा थी मार्टिन अब एंबूलन्स को कॉल करने वाला था और मीनी कहती है हमें यह नहीं करना चाहिए मार्टिन ने कहा कि हमने तो डिसाइड किया था कि हम इसका मर्डर नहीं करेंगे मीनी ने कहा कि अगर हमने इसे बचाने की कोशिश किया पर फिर भी कभी ना कभी एसुसाइड करने ही वाली है मार्टिन भी फिर इस बात के लिए मान जाता है आधी रात बीट के पर फिर भी डायन की डेथ में हुई तो मीनी कहती है हमें इस प्रोसेस को स्पीड अप करना चाहिए उसने फिर डायन की कपड़े चेंज के लिए मेकप लगा और मार्टिन के साथ मिलकर उसे गाड़ी में हो डाल देती है गाड़ी को ओन रख कर सैलेंसर को बन कर दिया जिससे ग्यास की वज़े से डायन की डेथ हो जाए ये सब करते हैं मीनी को थोड़ा भी बुरा नहीं लगता ये बात मार्टिन को बहुत ही अजीब लगी थी डायन की डेथ हो जाने के बाद ये पुलिस को कॉल करते है मीनी बहुत ही ज़ादा रो रही थी एक डिटेक्टू आकर फिर उनसे बात करता है इसका नाम तो ड्वाइट ड्वाइट ने कहा कि मुझे एक बार कन्फर्म करना पड़ेगा कि क्या इस सल्चूंच में सुसाइट थी क्या कुछ अलग था इस बात पर मीनी उस पर बहुती ज़ादा गुसा हो जाती है कहती है अभी मेरी मदर की डेथ हुई है और तुम ये सब बात हैं हमसे कर रहे हो ड्वाइट फिर मार्टिन से अकले में बात करता है मार्टिन और मेनी किस-किस टाइम पर कहा कहा थे इस सब की details उसने ले लिए डायन की carview as a evidence लेकर जाता है इन सब बातों से मार्टिन बहुत ज़्यादा डर गया था वो मिनी से कहता है कि ड्वाइट को कुछ ना कुछ तो पता है मिनी कहती कि ज़्यादा वरी मत कर उसे कुछ भी नहीं पता वो सिर्फ तुम्हें डराने की कोशिश कर रहा था डायन की funeral के बाद डायन की friend सी ये मार्टिन बन लाइन मारने लग गए जेले ना आकर मार्टिन से बात करती है और कहती है अगर तुम्हें कभी भी सहारे की ज़रुवत पड़े तो मैं हमेशा तुमारे पास हो मैं 10 मिनिट में तुमारे घर पर आ जाओंगी मार्टिन और मिनी को जल से जल इन सब से दूर जाना था तो vacation पर एक जगा पर आ जाते है finally एक couple की तरह एक दूसरे के साथ है रह सकते थे इन्होंने बहुत enjoy किया पर एक रात अचानक से माइक यहाँ पर आ जाता है कि हमें यहाँ से चले जाना चाहिए माइक किसी ना किसी को तो बता देगा मिनी ने कहा कि वो किसी को कुछ भी बताएगा नहीं अगर उसने बताया तो उसका भी राज हम खोल देंगे कि हो एसकॉर्ड को लेकर होटेल में था इस डर की वज़े से मार्टिन और मिनी की रिलेशनशिप ज़रा खराब होने लगे थी एक दिन मिनी से मिलने के लिए डिरेक्टिव आया वो मिनी से कहता है कि तुम्हारे मदर के रिपोर्ट हमें मिले है गाड़ी में खुद को बन करने से पहले उसने कुछ पील्स ली थी कोई भी सुसाइड करने वाला आद में दो बार अटेम्ट नहीं करता उसने फोन रेकॉर्ड भी चेक किये थे वो कहता है कि आठ बज़े किसी ने 911 को कॉल किया था ये कॉल मार्टिन ने लगाने की कोशिश की थी और बाद में कट कर दिया था इस वाज़े से डिरेक्टू को और भी जादा शक चला जाता है डिरेक्टू को अब मार्टिन से बात करनी थी आज राद उसे अपने एक important appointment कैंसल करकर डिरेक्टू से बात करनी पड़ी उस रात के बारे में उसने बहुती detail से question पूछे कि किस time पर ओ कहा कहा थे उन्हें घर आने के लिए कितना time लगा मूविय में वो कितना time थे पर इन सब के answer उन्हें अल्रेडी ready करकर रखे थे मार्टिन ड्वाइट से कहता है कि अगर तुम्हें फिर से कुछ question पूछने होंगे तो मेरे lawyer से बात करना मार्टिन मीनी से कहता है कि तुम्हें उसे बात नहीं करने चाहिए थे तुम्हारी वज़े से उसे हम बस शक चला गया इस बात की वज़े से इन दोलों में बहुत बड़ा झखड़ा हो जाता है गुस्सा होकर मीनी रात में एक क्लब में चली गी मार्टिन ने उसका पीछा क्या तो किसी और आदमी के साथ वो टांस कर रही थी सुबा वो बहुती लेट घर पर आई तो मार्टिन कहता है तुम रात बर कहा थी मेनी कहती कि एक ही टाइम पर तुम मेरे फादर और बॉइफरेंड बनने की कोशिश मत करो मार्टिन कहता है कि हम दोनों relationship में है तुम कहा वरो क्या कर रही हो इससे लेकर वे वरी करता हो मेरी कहती कि मेरी first relationship है इसी वज़े से इस movie का नाम Minnie's first time है मार्टिन जब office पर आया तो Minnie और वो kiss कर रहा था इसके एक photo से मिल जाती है इसका address उसने trace किया तो उसे पता चलता है कि माइक के ओफिस से उसे इंवलोप मिला था वो पहले माइक पर शक कर रहा था तो इस बात पर वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाता है जब मार्टीन ओफिस में वापस आता है तो उसके बॉस ने उसे बुला हुआ था वो गहते है कि हमारा एक बहुत इंपॉर्टन क्लाइन तुमारी वज़े से चला गया और उन्होंने उसे फायर कर दिया इस कंपनी को खड़ा करने के पीछे मार्टीन का बहुत बड़ा हाथ था तो बहुत ही ज़ादा गुस्सा हो गया था इस सब के बारे में वो रात में मिनी से बात करता है अब वो गुस्से में मार्टीन को कंफरेंट करने वाला था पर मिनी कहती है कि अल्रेडी पुलीस हम पर शक कर रहे है अगर तुम ऐसा कुछ करते हो तो हमें और जेल में डाल देंगे अभी तो तुमने सिर्फ अपना जॉब खोया इसके बाद तुम सब कुछ खो सकते हो अगली दिन मिनी जाकर माइक से बात करते है उसने कहा कि मार्टीन को एक इन्वलोप मिला था जिसमें मैं और मार्टीन हम दोनों बहुत ही करीब थे है कि इसके बारे में तुम्हें कुछ पता है माइक क्याता है कि मुझे इसके बारे में कैसे आइड़ा होगा वैसे तुम दोनों की बीच में जो भी है acceptable है इसके बाद ये दोनों बात करने लगके माइक मेनी को पियानो सिखाता है अलग-अलग चीजे करते हुए एक दूसरे के साथ हैंग आउट करते हैं मिनी ने माइक से कहा कि मुझे तुम्हारा शोब बहुत ही पसेन है माइक ने कहा कि अगर तुम उच्छ शोब पर आना चाते हो तो मैं कुछ ना कुछ तो करी सकता हो मेनी इसके लिए बहुत ही एकसाइडर थी है अगले दिन जब वो स्कूल में आए तो उसकी प्रिंसिपल उसे बुलाती है प्रिंसिपल के पास डिटेक्ट्ट्टू था उन्होंने उसे एक वीडियो रेकॉर्डिन दीका है जिससे साब साब पता चलता है मेनी स्कूल के फार्मसी से कुछ मेडिसिन चुरा रही थी ये गन्फरिट करने के बाद मेनी रोने लगती है कहती है मेरे पास कुछ भी ऑप्शन नहीं था मेरी मदर ने मुझे लाने के लिए कह committee था वो मुझे blackmail करती थी पर जितना petrol लगना चाहिए था उतना लगा नहीं था इसका मदलब है तुमने हमसे जूटका है डिडेक्टर कहता है कि मैं प्रूफ कर दोंगा कि तुम इसमें involved है अब तुम्हारे पास एक choice है अगर तुम कहते हो कि सारा plan मिनी का था तुम्हें हम छोड़ देंगे यह opposite बात उसने मिनी से भी कही वो मिनी से कहता है कि अगर तुम मार्टिन को frame करने के लिए रेडियो तो हम लोग तुम्हें छोड़ देंगे मिनी इसके लिए साफ साफ मना कर देती है मार्टिन ने भी इसे मना कर दिया था राद में मिनी और मार्टिन फिर माइक का शोड़ देखने लग गया इस पर आज मिनी भी आई हुई थे शोड़ पर एक कपल आया हुआ था जिसके आदमी के साथ मिनी डेट पर गई थे इस बात से उन कपल में जगड़ा हो जाता है मिनी उस आदमी के साथ इंटिमेट भी हुई थे इस बात से मार्टिन बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है वो माइक पर भी गुस्सा हो गया था तबी घर पर मार्टिन और मिनी की और एक फोटो उसे आ जाती है वो अब अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाता डारेटली माइक के घर पर पहुच गया उसे हो मारने लग जाता है पैरलल में मिनी ने पुलीस को कॉल कर दिया मार्टिन माइक को मारने वाला था तब पुलीस वहाँ पर पहुच जाते है और उसे अरेस्ट कर लेते है पुलीस को लगा कि डायन का मर्डर मार्टिन नहीं किया है तो उसे एक बड़ी जेल हो जाती है जेल में मिनी उसे मिलने के लिए आई मार्टिन कहता है यो फोटोग्राफ अभी माइक के पास है अगर तुम जाओ तो माइक को हमारे रास्ते से हम हटा सकते है मैंनी कहती है कि तुम बहुत ही जादा बुद्धू हो वो सब फोटो मैंने ही तुमें भेजी थी जो भी सब को चुँआ ये पहले से मेरा ही प्लान था मार्टिन बैजारा हमेशा के लिए जेल में फच जाता है मैंनी लास्त में हम से गहती है कि ये भी एक बहुत अच्छा एक्स्पिरियंस था उसे अलग-अलग चीज़े ट्राइ करने में मज़ा आता था तो ये भी ट्राइ करने में उसे बहुत ही मज़ा आया इसे एक ट्विस्ट एंडिंग के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्पिरेशन चलगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहते हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूवी के साथ तत्ते के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखे